हेलो बच्चों, welcome to my YouTube channel Knowledge Adda. मैं हूं आशीष सर और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास इलेवेंथ का फिजिक्स का एक इजी टॉपिक जिसका नाम है Mechanical property of solid. तो इसमें हम लोग मैक्सिमम क्या पढ़ने वाले हैं, मैटर के बारे में। और वैसे रियलिटी की यह है कि क्लास इलेवेंथ का पार्ट सेकंड का जो एनसीईआरटी है उसमें कहीं ना कहीं तीन टॉपिक्स ऐसे आपको देखने को मिलते हैं जो मैटर से रिलेटेड हैं। क्या मतलब सर, मैटर की बात करें अगर मैटर क्या होता है तो आपको पता है सर, मैटर जनरली आपने तीन कैटेगरी में आपने डिवाइड कर रखा है। और बात करें सॉलिड, लिक्विड, गैस, तो हम क्लास इलेवेंथ के फिजिक्स में जो first chapter mechanical property of solid है इसमें आपको सॉलिड के बारे में जनरली पढ़ने हैं। और सेकंड चैप्टर जब आएगा इसका पार्ट सेकंड को तो Mechanical property of fluid पढ़ने होते हैं। उसके बाद में गैसेस स्टेट आता है। तो कहीं ना कहीं मैटर के तीनों पार्ट के बारे में आपको पढ़ने हैं। एक चौथा पार्ट होता है आयनाइज फॉर्म होता है जिसका नाम होता है प्लाज्मा। तो प्लाज्मा के बारे में आपको कोई आइडिया नहीं लेनी है, यहाँ पे कोई सब्जेक्ट यहाँ पे कहीं कुछ पढ़ना ही नहीं है आपको। तो फिलहाल आपको ये तीन मैटर के थ्री स्टेट के बारे में आपको जनरली पढ़ना है। तो ये टॉपिक जो स्टार्ट करने जा रहे हैं हम, ये आपका मैटर का फर्स्ट स्टेज जो है सॉलिड, उसके बारे में पढ़ेंगे। इसमें क्या होगा सर, ये सॉलिड की बात करें, इसमें सॉलिड को अगर आप फोर्स लगाते हो क्या ये स्ट्रेच हो सकता है? क्या किसी सॉलिड को आप क्या करोगे, कंप्रेस करोगे, क्या वो स्ट्रेच हो सकता है, क्या वो कंप्रेस हो सकता है? तो ये कहानी हम लोग एलास्टिसिटी के नाम से जानते हैं। तो इसके बारे में हम लोग आगे आप कंटिन्यू करेंगे। थोड़ी सी आज हम बेसिक आइडिया लेते हैं इस चैप्टर के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए जैसा कि बात किया कि an atom consist of very small small positive charge, nucleus of size of इतना order ten power minus fifteen order with the negative charge, और बोला है रिवॉल्विंग अराउंड द ओवर। सीधी सी बात है सर, आपको पता है कि सर न्यूक्लियस की जो साइज होती है वो कहीं ना कहीं ten to power minus fifteen metre होती है। क्या होती है? Ten to power minus fifteen क्या होती है, उसकी ऑर्डर होती है किसकी, न्यूक्लियस की। और क्या करता है, कोई एटम कंसिस्ट करता है, क्या कोई एटम जो होता है वो क्या करता है, कंसिस्ट करता है, स्मॉल पॉजिटिव चार्ज क्या करता है, वो कंसिस्ट करता है। और उसकी जो साइज होती है न्यूक्लियस की, न्यूक्लियस की क्या होती है, साइज होती है। क्योंकि एटम के अंदर न्यूक्लियस होगा, उस न्यूक्लियस की जो साइज होगी कहीं ना कहीं आप बोल सकते हो टेन पावर माइनस फिफ्टीन क्या होगा, उसकी साइज होगी। और बात करें विथ निगेटिव चार्ज होता है इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्विंग अराउंड, मतलब उस न्यूक्लियस के चारों तरफ क्या होती है, एक आपका निगेटिव चार्ज होता है जिसको जनरली आप क्या बोलते हो, इलेक्ट्रॉन बोलते हो। उस न्यूक्लियस के चारों तरफ क्या करती है, वो रिवॉल्व कर रही होती है। सीधी सी बात है सर, आपके पास कोई एटम है, एटम के अंदर न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं जिनको हम पॉजिटिव चार्ज बोलते हैं, और उसी न्यूक्लियस के चारों तरफ क्या होता है, इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा होता है। तो सर बात करें उस न्यूक्लियस के साइज़ की, ऑर्डर की बात करें तो टेन पावर माइनस क्या होगा, फिफ्टीन उस न्यूक्लियस का ऑर्डर होगा, उस साइज, उसकी साइज़ की ऑर्डर होगी। सर बात करें अगर उसकी एटॉमिक रेडियस की बात करें या एटम की बात करें, अगर वो एटम की साइज़ की बात करें, एटॉमिक साइज जो होगा आपका वो कितना होता है, ten power minus ten metre करीब अप्रॉक्सीमेटली होता है। मतलब उस एटम की जो साइज़ होती है कहीं ना कहीं ten power minus ten metre होती है और उसके अंदर जो न्यूक्लियस होता है कहीं ना कहीं उसका size ten power minus fifteen metre होती है। उस न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन न्यूट्रॉन होते हैं, जिनको जनरली हम लोग क्या बोलेंगे, पॉजिटिव चार्ज होती है न्यूक्लियस के अंदर, और चारों तरफ क्या कर रहा होता है, इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा होता है, जिसकी चार्ज कैसी होती है, निगेटिव चार्ज होती है। तो फर्स्ट पॉइंट ये चीज़ आपको बता रहा है। The existence of matter in three state is consequences of inter atomic intermolecular forces depending on the condition of the temperature and pressure. Sir ये क्या बोल रहा है? सर क्या बोल रहा है कि मान लीजिए सर आपकी जो मैटर है वो कहीं ना कहीं तीन स्टेट में आपके क्लासीफाई हैं, सॉलिड लिक्विड गैस के बारे में बात किया है और बात करें इनके इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स के ऊपर डिपेंड किया गया। जैसे मान लीजिए सर किसी सॉलिड है और उनके बीच क्या होगा, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा होगा, मतलब एक मॉलिक्यूल दूसरे मॉलिक्यूल क्या करेगा, अच्छे से अट्रैक्ट कर रहा होगा, उनके बीच अट्रैक्शन फोर्स अच्छी होगी, उसको बोलते हैं इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स और इंटर एटॉमिक या इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स बोलते हैं उनके मॉलिक्यूल्स के बीच में। और वो किस पे डिपेंड करते हैं, टेम्परेचर और रेजिस्टेंस पे डिपेंड करते हैं। ध्यान दीजिएगा सर, आपके पास कोई सॉलिड अगर है, उसकी आपने कोल्ड ले लिया है, क्या कोल्ड ले लिया, और एक आपने हॉट लिया, उसका टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा होगी एक के कंपेयर में, लेकिन सॉलिड आपके पास दोनों सेम सॉलिड है। क्या मतलब सर, मतलब मान लीजिए मार्कर आपके पास एक दूसरा मार्कर आप ऐसे दूसरा मार्कर आपने ले लिया, सर इसकी टेम्परेचर मान लीजिए ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस, इसकी टेम्परेचर आपकी फाइव हंड्रेड डिग्री सेल्सियस है, तो क्या सर वही चीज़ क्या इन पे कुछ डिफरेंस होगा क्या? हाँ बिल्कुल डिफरेंस होगा सर। इनके बीच जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा कंपेयर टू इसके क्या होगा, अच्छी स्ट्रॉन्गेस्ट होगी, लेकिन इसमें क्या होगा, टेम्परेचर की वजह से क्या होगी, इसमें इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या होती, कम हो जाती है। ये कहानी चलती है किसमें, सॉलिड के अंदर। अगर सॉलिड के, सॉलिड के जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होते हैं कहीं ना कहीं टेम्परेचर और प्रेशर पे डिपेंड कर रहे होते हैं। क्या टेम्परेचर और प्रेशर पे डिपेंड कर रहे होते हैं कि क्या किसी भी सॉलिड के जो इंटरमॉलिक्यूलर जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है कहीं ना कहीं किन बातों पे डिपेंड करता है, टेम्परेचर और प्रेशर पे डिपेंड करता है। आप टेम्परेचर प्रेशर बैरी करोगे कहीं ना कहीं वो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन वो भी क्या करेगा, बैरी करते चलेगा। तो आगे नेक्स्ट आते हैं सर। देखिए मान लीजिए आपने रोटेशन में क्या पढ़ा था, रोटेशन में आपने पढ़ा था रिजिड बॉडी के बारे में पढ़ा था, क्या रिजिड बॉडी के बारे में पढ़ा था, लेकिन वहाँ रिजिड बॉडी की कभी शेप ऑफ चेंज की बात ही नहीं की थी आपने। रोटेशन जब आपने पढ़ा होगा तो बोला होगा सर रिजिड बॉडी जिसका फेस शेप क्या रहेगा, एकदम फिक्स रहेगा, जिनके पार्टिकल्स रहेंगे अंदर के जो पार्टिकल्स दो रहेंगे दो कहीं कहीं उनके बीच डिस्टेंस हमेशा क्या रहेगी, फिक्स रहेगी, ऐसे बॉडी को आपने रिजिड बॉडी बोल रखा था। तो देखो होता क्या है सर, थियोरेटिकली हम लोग पढ़ते चले आए हैं तो रिजिड बॉडी है, रिजिड बॉडी के अंदर जो पॉइंट होंगे दो वो क्या होंगे, फिक्स रहेंगे। जैसे जनरली बात कर लें सर, मान लीजिए आपके पास ये क्या है, एक रिजिड बॉडी है, ये पॉइंट है, ये पॉइंट, दो पॉइंट है।
और ये रिजिड बॉडी कुछ भी करो आप, क्या करो, रोटेट करो, कुछ भी करो, इनके बीच की क्या रहेगी, डिस्टेंस हमेशा फिक्स रहती है। क्या करेगी, डिस्टेंस हमेशा फिक्स रहती है। अगर यहाँ भी यही है तो कहीं भी लेके जाओ क्या होगी, डिस्टेंस उनके बीच हमेशा फिक्स रहेगी। और ऐसे बॉडी को हम लोग क्या बोलते हैं, रिजिड बॉडी बोलते हैं। तो चूंकि आपने जब रोटेशन पढ़ा होगा तो वहाँ पर थ्योरेटिकली आपने पढ़ा कि रिजिड बॉडी, और रिजिड बॉडी क्या होती है, सॉलिड होती है। क्या होती है, सॉलिड होती है। अगर उस सॉलिड पे आप, आप कोई एक्सटर्नल फोर्स लगाते थे तो उसकी शेप में कोई डिफॉर्मेशन नहीं होता था। ध्यान दीजिएगा, जब आप रोटेशन पढ़ रहे थे ना तो रोटेशन में ये आपको बताया गया सर उसमें रिजिड बॉडी होती है। क्या होती है, रिजिड बॉडी। और रिजिड बॉडी पे आप कोई जब फोर्स लगाते हो ना तो कहीं ना कहीं उसके शेप में कोई चेंजिंग नहीं आती है। क्या ये थ्योरेटिकली आपने पढ़ा था कि सर रिजिड बॉडी है मतलब सॉलिड बॉडी, सॉलिड बॉडी में अगर क्या करोगे, कोई आप फोर्स लगाओगे, एक्सटर्नल फोर्स लगाओगे तो उसकी शेप में चेंजिंग नहीं आएगी, और शेप में चेंजिंग नहीं आएगी तो फिलहाल उसके बाद में उसके शेप और साइज में कोई चेंज नहीं होगा। ये आपने थ्योरेटिकली पढ़ा था। लेकिन इस चैप्टर में क्या पढ़ोगे आप सर, इस चैप्टर में आप प्रैक्टिकली ये पढ़ने जा रहे हो सर, अगर आपके पास कोई रोटेशन के अलावा की बात करें, कोई आपके पास सॉलिड बॉडी है, आप जब सॉलिड बॉडी है तब उस पर आप कोई डिफॉर्मिंग फोर्स लगाओगे या उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स लगाओगे तो उसकी शेप और साइज क्या करेगी, चेंज करेगी। क्या करेगी, चेंज करेगी। तो थोड़ी सी यहाँ पे आपको थोड़ा समझने वाली बातें हैं। सर आपके पास मान लीजिए आपने यही चीज़ आपने कहाँ पढ़ा, रोटेशन में पढ़ा। तो रोटेशन में इसका नाम दिया आपने रिजिड बॉडी। क्या दिया, इसका नाम दिया रिजिड बॉडी। अब इस रिजिड बॉडी क्या किया आपने, इस पे फोर्स लगाया आपने, डिफॉर्मिंग फोर्स। डिफॉर्मिंग फोर्स का मतलब ये कि सर जो फोर्स जो किसी शेप को चेंज कर सकता है, तो आपने कोई क्या किया, आप रोटेशन में रिजिड बॉडी पे क्या किया, आपने एक्सटर्नल फोर्स लगाया तो उसके शेप और साइज में कोई चेंजिंग नहीं हुई। ये चीज़ आपने थ्योरेटिकली पढ़ा। लेकिन आप जब प्रैक्टिकली ये चीज़ करने गए तो आपको पता चला सर ये रिजिड बॉडी है, ये सॉलिड बॉडी है, लेकिन इस पर आपने कोई फोर्स लगाया तो कहीं ना कहीं इसके अंदर क्या हुआ, इसके अंदर उसकी शेप और साइज थोड़ी सी चेंज हुई, उसकी बॉडी क्या हुई, थोड़ी सी डिफॉर्म हुई, मतलब क्या कुछ हल्की सी टेढ़ी मेढ़ी हुई आपको फोर्स लगाने के बाद। और जब किसी शेप और साइज को हल्की फुल्की चेंज करें उसको बोलते हैं डिफॉर्मिंग फोर्स। क्या बोलते हैं, डिफॉर्मिंग फोर्स। तो इलास्टिसिटी में क्या हुआ सर, यही कहानी आई कि सॉलिड पे क्या करोगे, जब आप कोई एक्सटर्नल फोर्स लगाओगे या फिर डिफॉर्मिंग फोर्स लगाओगे तो उसके शेप और साइज में कुछ चेंजिंग आएगी। क्या आएगी, शेप और साइज में कुछ चेंजिंग आएगी। इसी को हम लोग डिफॉर्मे, डिफॉर्मिंग फोर्स बोलते हैं। और इसी चैप्टर में यही सब बातें पढ़नी है कि सॉलिड में क्या करोगे, अगर आप फोर्स लगाओगे तो कहीं ना कहीं उसकी क्या होगी, उसकी शेप और साइज थोड़ी चेंज होगी, और जो चेंज करने वाला फोर्स होगा कहीं ना कहीं उसको डिफॉर्मिंग फोर्स बोला जाएगा। तो ये कहानी हुई सर। रिले आप ये थ्योरेटिकली आपने रिजिड बॉडी पढ़ा, सॉलिड आपने by applying the deforming force, external force, तो क्या हुआ, not change shape in size, ये आपने बोला। आपने जब इस पे क्या किया, डिफॉर्मिंग फोर्स लगाया तो change shape and size of the body, ये आपने ये लगाया। ध्यान दीजिएगा सर, जैसा कि बात करें अगर स्प्रिंग की बात करें, जनरली स्प्रिंग की बात करें, spring is a solid. Spring क्या है आप समझते हो सर, स्प्रिंग जो होती है आपने कंप्रेस करते हो या स्ट्रेच करते हो, तो सर जब आप स्प्रिंग एक सॉलिड है, लेकिन होता क्या है, अगर क्या करो उसको आप, लेकिन उसका शेप और साइज क्या कर सकते हो, चेंज कर सकते हो, उसकी शेप और साइज क्या कर सकते हो, चेंज कर सकते हो। तो ये चीज़ प्रूफ करता है कि सर आप अगर आपके पास सॉलिड बॉडी है तो कहीं ना कहीं उसके शेप और साइज को चेंज कर सकते हो। ये कॉमन सा ये प्रैक्टिकल लाइफ आपका है जो आपने पढ़ा था रोटेशन में, उस चीज़ को कहीं ना कहीं ये गलत साबित करता है, या बोल सकता है उसको दूसरा वे से आप इसको बोल सकते हो कि सर सॉलिड के पास आपने रोटेशन में पढ़ा था कि कोई डिफॉर्मिंग फोर्स लगाने के बाद उसके शेप और साइज चेंज नहीं होगी, लेकिन जैसे ही आपने Mechanical property आप सॉलिड में आए तो कहीं ना कहीं आपको पता चला सर स्प्रिंग भी तो हमारा सॉलिड था, हमारा स्प्रिंग भी सॉलिड था, लेकिन स्प्रिंग जब आपने कंप्रेस किया या इस स्प्रिंग को आपने एलोंगेट किया तो कहीं ना कहीं उसके शेप और साइज में क्या हुआ, चेंजिंग आया। तो ये देखो, दो spring is solid but changes its shape and size by compression elongation of the and और क्या करेगा, back, back into initial state, अब इनिशियल स्टेट पर अपने आ जाएगा। तो कहीं ना कहीं ये बातें आपको प्रूफ करती है। तो सर बात करें आगे चैप्टर को स्टार्ट करते हैं, इलास्टिसिटी क्या होता है। तो इलास्टिसिटी ये एक टेंडेंसी है, क्या किसी ऑब्जेक्ट की, किसी बॉडी की, किसी मॉलिक्यूल की क्या है, टेंडेंसी है जो क्या करेगा अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे वो रिगेन कर जाएगा। ध्यान दीजिएगा, इलास्टिसिटी एक क्या है, एक टेंडेंसी है किसी ऑब्जेक्ट की, किसी बॉडी की। इलास्टिसिटी एक किसी बॉडी की, किसी ऑब्जेक्ट की, किसी मॉलिक्यूल की एक टेंडेंसी है जो क्या करेगा, वो अपनी पूरा ओरिजिनल पोजीशन पे वो फिर से आ जाएगा। वो क्या करेगा, अपनी ओरिजिनल पोजीशन पे आ जाएगा। इसको बोलते हैं इलास्टिसिटी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, इलास्टिसिटी बोलते हैं। दूसरी बात की बात करें, the tendency to oppose any change in its shape and size, या फिर इस बॉडी की वो टेंडेंसी है, ये बॉडी की वो टेंडेंसी है जो इसके अंदर शेप और साइज में जो चेंज होती है उसका अपोज करता है। तो दो बातें क्लियर हैं सर कि अगर वो टेंडेंसी है किसी ऑब्जेक्ट की जो स्ट्रेच करने के बाद, कंप्रेस करने के बाद अपने वो इनिशियल पोजीशन पे आ जाए तो कहीं ना कहीं वो क्या होती है, उस टेंडेंसी को हम लोग इलास्टिसिटी बोलते हैं। दूसरी बात, या कोई आपके पास कोई बॉडी है उसको आपने क्या किया, आपको आप एलोंगेट किए या कंप्रेस किए, तो करने आप जाए तो इसके अंदर एक ऑब्जेक्ट आपकी टेंडेंसी होती है कि उसका वो क्या करेगा, अपोज करेगा। तो डेफिनेशन ये वन, डेफिनेशन ये टू। तो देखो बात करें, steel is more elastic than the compare to the rubber, यानी रबड़ और स्टील में सबसे ज़्यादा इलास्टिक कौन है। तो ध्यान दीजिएगा सर, एक बात बताइए हमको कि आपने मान लीजिए स्टील है और आपके पास कोई रबड़ है, आपने स्टील को क्या किया, स्ट्रेच किया, क्या किया, स्ट्रेच किया, तो सबसे ज़्यादा स्ट्रेच आपने किया, स्ट्रेच तो हुआ नहीं, स्ट्रेच क्या हुआ नहीं, इसका मतलब सर ये ऑब्जेक्ट की ऐसी टेंडेंसी भयंकर वाली कि उसको एलोंगेट होने के लिए वो अपोज कर रहा है, एलोंगेट होने ही नहीं दे रहा, मतलब इसके अंदर एक भयंकर तरीके से इलास्टिक, इलास्टिक इसके अंदर बहुत भयंकर तरीके से इलास्टिक है। क्या मतलब? मतलब ये सर किसी स्टील आपने लिया और आपने रबड़ लिया, तो स्टील आपने क्या लिया, आपने जब स्ट्रेच करने गए तो उस स्टेशन स्ट्रेच को या कंप्रेशन को क्या किया, उसकी ऑब्जेक्ट की टेंडेंसी थी जो क्या किया उसका अपोज किया, वही होती है क्या इलास्टिसिटी। रबड़ के पास गए, रबड़ को इजीली आपके ने क्या किया, आपने स्ट्रेच कर दिया, फिर छोड़ा, फिर आ गया। तो कहीं ना कहीं बच्चे इस बात को लेकर कंफ्यूज रहते हैं, सर रबड़ ज़्यादा इलास्टिसिटी है या इलास्टिक है या स्टील? तो बोलोगे सर स्टील ज़्यादा इलास्टिक है, क्यों? क्योंकि ये एक ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टी होती है जो उसके अंदर चेंज होता है उसका अपोज करेगा, लेकिन रबड़ वो चीज़ नहीं कर पाता है, रबड़ अपोज नहीं कर पाता है वो जितना कि स्टील अपोज करता है। इसलिए क्या होती है, स्टील आपकी ज़्यादा इलास्टिक होती है कंपेयर टू द रबड़। तो बात करें सर डेफिनेशन वन से क्या किया, स्टील आपका ज़्यादा इलास्टिक है और रबड़ आपका डेफिनेशन टू से क्या है, लेस इलास्टिक है कंपेयर टू द किसके, स्टील के। तो कहीं ना कहीं ये बातें क्लियर हो चुकी हैं सर कि स्टील और रबड़ में कौन से ज़्यादा इलास्टिक होते हैं। इलास्टिक मतलब क्या करे, ऑब्जेक्ट की ऐसी टेंडेंसी जो उसके अंदर होने वाले चेंज का अपोज करता हो वो क्या कहलाता है, इलास्टिक कहलाता है। तो स्टील को ज़्यादा आप स्ट्रेच नहीं कर सकते, क्यों? क्योंकि स्टील उस चीज़ को अपोज कर रहा होता है, इसलिए स्टील क्या होगा, मोर इलास्टिक होगा कंपेयर टू द किसके, रबड़। देखिए बात करें, अब सीधी सी बात है, एक लैंग्वेज दिमाग में बैठा लेंगे कि सर अगर किसी ऑब्जेक्ट को आपने खींचा वो जल्दी वापस आ गया तो हो जाएगा मोर इलास्टिक। आपने खींचा जो धीरे से आया उससे कंपेयर में धीरे आया वो लेस इलास्टिक। आपने खींचा जो आया ही नहीं उसको बोलेंगे प्लास्टिक। क्या बोलेंगे उसको, प्लास्टिक बोलेंगे। इस बात को आपको ध्यान में रखना है। जो आपने खींचा जल्दी वापस आ गया वो क्या हो गया आपका मोर इलास्टिक। जो आपने खींचा धीरे आया वो क्या हुआ, अपने ओरिजिनल पोजीशन में धीरे आया तो क्या हो जाएगा वो लेस इलास्टिक। और आपने खींचा वो आया ही नहीं, ऐसे कैसे रह गया तो हो जाएगा आपका प्लास्टिक। तो चलिए अब नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। तो बच्चों स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। अब हम बात करेंगे डिफॉर्मिंग फोर्स की बात करेंगे। तो डिफॉर्मिंग फोर्स क्या होता है, जनरली आपको हमने बताया डिफॉर्मिंग फोर्स क्या होता है, जो किसी बॉडी की शेप और साइज को चेंज करे। क्या करें, जो किसी बॉडी के शेप साइज को चेंज करे उसको डिफॉर्मिंग फोर्स बोलते हैं। जैसा कि बात की हमने, the external force applied which changes the shape and size of a body is called deforming force. तो क्या डिफॉर्मिंग फोर्स मतलब किसी बॉडी की शेप और साइज को चेंज करें उसको डिफॉर्मिंग फोर्स बोलते हैं। जैसे मार्कर की बात करें, मार्कर है, इसको हम स्ट्रेच करें तो इसकी शेप और साइज अगर चेंज हो रही है तो हमने जो एक्सटर्नल फोर्स लगाया है ना उसको क्या बोलेंगे, डिफॉर्मिंग फोर्स बोलेंगे। तो आगे कंटिन्यू करते हैं। डिफॉर्मिंग फोर्स आपके तीन तरीके के होंगे। क्या होंगे, तीन तरीके के। फर्स्ट होगा टेंसाइल। तो टेंसाइल मतलब क्या कि मान लीजिए कि सर आपने किसी वायर को लेके आपने ऐसे खींचा, आपने फोर्स लगाया, ऐसे उसके क्रॉस सेक्शन के थ्रू क्या गया, आपने जब फोर्स लगाया तो वायर क्या हुआ, क्रॉस सेक्शन उसकी बढ़ी, तो कहीं ना कहीं वो टेंशन से आपने टेंसाइल आपका डिफॉर्मिंग फोर्स कहा जाएगा। क्या कहा जाएगा, टेंसाइल डिफॉर्मिंग फोर्स कहा जाएगा। मतलब आपने एक वायर को पकड़ा और उस वायर को क्या किया, आपने स्ट्रेच करके क्या किया, उसकी लेंथ, उसके क्रॉस सेक्शन को चेंज कर दिया, तो कहीं ना कहीं क्या हो जाएगा, वो टेंसाइल डिफॉर्मिंग फोर्स कहा जाएगा। बात करें सेकंड वाले की बात करें, सेकंड वाले की बात करें टेंजेंशियल शेयरिंग फोर्स। तो देखिए ये आपका ऐसा ये शेयरिंग फोर्स है, तो क्या कहता है, कॉज करता है उसके चेंज इन शेप और without any change in the size volume, such force are applied is parallel to the cross section area.
सीधी सी बात है, कह रहा है कि इसमें डिफॉर्मिंग चेंज, ये क्या डिफॉर्मेशन होता है without any change in size, यानी डिफॉर्मेशन उसके अंदर होता है उसके साइज के बिना चेंज होने की, सीधी सी बात है। जैसे उसका साइज चेंज नहीं होगा, उसकी साइज चेंज नहीं होगा, लेकिन बोल दे रहा है उसका शेप चेंज हो जाएगा। क्या उसकी साइज चेंज नहीं होगी, उसकी शेप चेंज हो जाएगी। मतलब मान लीजिए हम ऐसे हैं, हमको किसी ने यहाँ से ऐसे फोर्स लगाया, हल्का क्या करेंगे, ऐसे हम सिलेंट हो जाएँगे। क्या हो जाएँगे, हल्का सिलेंट हो जाएँगे, ऐसा का तिरछा हो जाएँगे ऐसे। तो कहीं ना कहीं ये जो हमारी फोर्स होगी, ये जो हमारी जो, जो आपने फोर्स लगाया एक्सटर्नल, जिसमें हमारी शेप चेंज हो गई है लेकिन हमारी साइज कोई चेंज नहीं हुई है, ऐसे फोर्स को हम लोग क्या बोलेंगे, ऐसे फोर्स को हम लोग शेयरिंग फोर्स बोलेंगे या टेंजेंशियल फोर्स बोलेंगे। फिर से हम आपसे बोल दें, आपको हम समझाना चाहेंगे, मान लीजिए ये कॉपी आपके पास है, ये कॉपी है, आप क्या करोगे, इस पर आप फोर्स लगाओगे। आप जब फोर्स लगाओगे कहीं ना कहीं ये चीज़ ऐसे, मान लीजिए ऐसे हो जाए, ऐसे ऐसे कहीं ऐसे पेज आगे पीछे हो जाए, तो देखो ये इसकी साइज जो थी पहले वैसे थी, लेकिन आप फोर्स लगा दिए, फर्स्ट वाला पेज ऊपर वाले पेज क्या थोड़ा सा शिफ्ट हो गया है, नीचे वाली वही है, ये हल्की सी फोर्स आपने लगा के ये क्या किया, शिफ्ट कर दिया, तो ये क्या हो जाएगा आपका, ये आपका हो जाएगा टेंजेंशियल फोर्स। इसका दूसरा नाम है आपका शेयरिंग फोर्स। क्या नाम है, शेयरिंग फोर्स, यानी शेयरिंग डिफॉर्मेशन फोर्स बोल सकते हैं। यानी दो तरीके का आपका फोर्स है, एक नॉर्मल फोर्स है, they cause compression change in volume without any change in shape. अब इसका शेप चेंज नहीं होगा, क्या होगा, उसकी शेप चेंज नहीं होगी तो कहीं ना कहीं उसकी वॉल्यूम चेंज होगी। क्या होगी, वो cause compression change in volume, उसके वॉल्यूम में चेंजिंग आएगा लेकिन अब उसके शेप में चेंजिंग नहीं आएगा, तो कहीं ना कहीं क्या हो जाएगा, ये नॉर्मल फोर्स आपका कहा जाता है। क्या आपका नॉर्मल फोर्स कहा जाता है कि उसकी जब शेप में चेंज नहीं हो, सॉरी चेंज इन वॉल्यूम होगा लेकिन उसके शेप में क्या होगा, कोई चेंजिंग नहीं होगा, तो इसको क्या बोलेंगे हम लोग, उसको बोलेंगे हम लोग क्या, आपका नॉर्मल फोर्स या नॉर्मल डिफॉर्मेशन या डिफॉर्मिंग फोर्स बोलेंगे। जो बात करें जनरली परफेक्टली इलास्टिक बॉडी की बात करें तो परफेक्टली इलास्टिक बॉडी क्या होती है, a body is said to be perfectly elastic body irritants, मतलब अपने वो जो जिस पोजीशन पे एक्यूरेट, जो एग्जैक्टली जो जिस पोजीशन पे था कहीं ना कहीं उसी पोजीशन पे आपको फोर्स लगाने के बाद जब रिमूव करो आप, मान लो ये चीज़ था, आपने ये फोर्स लगाया, ऐसे खींचा था, आपने खींचा था, ऐसे खींच लिया आपने, यहाँ था ऐसे आपने खींच लिया, फोर्स हटाया, फिर जाके वहीं पे आपका फिट हो गया, जहाँ था ऐसे फिट हो गया, तो मतलब ये क्या होगा, परफेक्टली इलास्टिक था। क्या परफेक्टली इलास्टिक था, मतलब आपने फोर्स लगाया, खींचा, ऐसे खींच लिया आपने, मान लो यहाँ पे निकल के ऐसे आ गया, आपने फोर्स हटाया, हटाया फोर्स आपने, तुरंत क्या हुआ, वो जहाँ पे था वहीं पहुँच जाए, इसका मतलब क्या होगा, वो परफेक्टली इलास्टिक बॉडी होगी। प्लास्टिसिटी की बात करें तो प्लास्टिसिटी का मतलब ये कि सर आपने फोर्स लगाया लेकिन वो अपने ओरिजिनल पोजीशन पे नहीं पहुंचा, मतलब ये था, ऐसे था, आपने ये पहले ऐसे था, आपने क्या किया, फोर्स लगाया लेकिन यहीं पे छोड़ा, आपने यहीं पे आके रख गया, ये अंदर सेट नहीं हुआ लेकिन आप यहीं पे आके ऐसे रह गया, इसका मतलब ये अपने ओरिजिनल पोजीशन पे क्या हुआ, नहीं गया। और जब अपने ओरिजिनल पोजीशन पे नहीं जाता है तो उसमें क्या बोला जाता है, उसको प्लास्टिसिटी बोला जाता है। क्या, प्लास्टिसिटी बोला जाता है। ध्यान दीजिएगा, एक नोट लिखा है हमने, it is important to the note that no solid is perfectly elastic प्लास्टिक और इलास्टिक नेचर, मतलब कोई परफेक्टली इलास्टिक और, और प्लास्टिक नेचर का कोई भी सॉलिड आपका नहीं होता है। तो आज के लिए इतना रहने देते हैं। अगर वीडियो आपको समझ में आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब को जरूर कर लीजिए, ताकि इसके बाद वाली जो सीरीज आएगी वो आपको नोटिफिकेशन, उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you.